ओके, तो गाइज यहाँ पर भाई GTA 5 में भाई ट्रेनर्स की कमी नहीं है भाई। ये बात मुझे तब पता लगी जब मैं gta 5 की mods की वेबसाइट में गया भाई, इतने सारे ढेरों ट्रेनर्स हैं कि गाइज मेरा भी मन करा भाई कि यहाँ पर देखा जाए कि भाई यहाँ पर इतने महंगे महंगे बड़े बड़े ट्रेनर हैं भाई जिनके तीन तीन लाख के भाई डाउनलोड्स हैं, ऐसा क्या है उन ट्रेनर्स में चेक करा जाए। तो गाइज यहाँ पर भाई मैंने कुछ नहीं करा, मैंने गाइज यहाँ पर वो सभी ट्रेनर्स को उठा लिया है। एंड आज की वीडियो में मैं आप सभी लोगों को टॉप रेटेड ट्रेनर्स दिखाने वाला हूं एंड आपको यहां पर इससे मदद मिलेगी जानने के लिए कि कौन सा ट्रेनर किस काम में आ रहा है एंड गाइस कौन सा ट्रेनर आपके लिए बेस्ट रह सकता है। तो गाइस यहां पर लेट्स स्टार्ट द वीडियो. तो गाइस यहां पर आपको वेबसाइट में सबसे पहले ही भाई साहब मेन्यू मिल जाएगा, उसके बाद ये सिंपल ट्रेनर मिल जाएगा। ये दो ट्रेनर्स ऐसे हैं जो यहाँ पर सबसे ज्यादा डाउनलोड किए गए हैं भाई, चौदह मिलियन डाउनलोड इसके और भाई नौ मिलियन इसके हैं। तो भाई यहाँ पर ये दो ट्रेनर सबसे ज्यादा यहाँ पर चलाए जाते हैं। लेट्स सी ये कौन कौन से हैं। स्टार्ट करें गाइस यहाँ पर सबसे पहले ट्रेनर से, वो है गाइस हमारा नॉर्मल यहाँ पर ये वाला सिंपल ट्रेनर। इसमें गाइस आप सभी लोगों को ऑप्शन मिल जाती है आपके यहाँ पर प्लेयर्स की, उसके बाद व्हीकल्स की मिल जाती है, उसके बाद स्पॉनिंग ऑफ बॉडीगार्ड्स मिल जाता है जो कि अपने आप में बहुत अच्छा फीचर है, जो कि गाइस यहाँ पर आप सब लोग एक सेकंड में अपने लिए कोई भी बॉडीगार्ड स्पॉन कर सकते हैं एंड वो यहाँ पर तभी गन निकालेगा जब आप भी निकालोगे। मतलब भाई यहाँ पर इसकी ये बात बढ़िया है। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपको व्हीकल स्पॉन की ऑप्शन मिल जाती है। गाइज यहाँ पर मिशन में आपको हेल्प मिल जाती है, मॉडल्स को स्पॉन कर सकते हो भाई, ऑब्जेक्ट को स्पॉन कर सकते हो। ऑब्जेक्ट स्पॉन करने के लिए भाई आप सब लोग यहाँ पर भाई बहुत सारी लिस्ट मिल जाती है ऑब्जेक्ट्स की, जो कि आप सब लोग यहाँ से स्पॉन कर सकते हो। बाकी टेलीपोर्टिंग एंड यहाँ पर अगली चीज आप सब लोग सेव भी कर सकते हो, कौन सा टेलीपोर्ट आपको सेव करना है एंड वहां पर आप वापस टेलीपोर्ट कर पाओगे टेलीपोर्टिंग टैब का यूज करके। उसके बाद बेसिकली आपको वेपन्स के ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसके साथ आप सभी लोग गाइस यहाँ पर अपने वेपन्स को कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा फीचर मिलते हैं लाइक एक्सप्लोसिव एमो मत, और गाइस आप सभी लोग को मिलता है एक्सप्लोसिव मिली, मतलब अगर आप सभी लोग इस बंदे के मुक्का मारना चाहो तो यहाँ पर आपके मुक्के से भी ब्लास्ट निकलेगा। ये है गाइस ये ऑप्शन। उसके बाद आपको वेदर में ऑप्शन मिल जाती है भाई, यहाँ पर आप सब लोग वेदर को क्लियर कर सकते हो फोर्स में एंड गाइज आप वेदर क्लियर ही रहेगा। एंड गाइज आप विंड को डिसेबल कर कर अपनी यहाँ पर क्वालिटी बढ़ा सकते हो वीडियो की, अगर आप वीडियो क्रिएट करते हो। स्नो को डिसेबल कर सकते हो अगर आपको चाहिए। एंड गाइज आप सभी लोग को ढेरों वेदर ऑप्शन मिल जाते हैं। ये है गाइज हमारा सिंपल ट्रेनर। अगला ट्रेनर गाइज जिसके सबसे ज्यादा डाउनलोड्स हैं वो है गाइज मेन्यू पीसी ट्रेनर। ये ट्रेनर के बारे में आप सभी लोग को पता ही होगा, फिर भी गाइज आपको एक बार दिखा दूं। ये वाला ट्रेनर आप सभी लोग को ढेरों ऑप्शन दे देते हैं। एंड यहाँ पर दूसरे ट्रेनर से इससे गाइज यहाँ पर खास बात यह है कि यहाँ पर ऑब्जेक्ट को स्पॉन करने की यहाँ पर बहुत अच्छी आप सभी लोगों को यहाँ पर फीचर मिलता है। यहाँ पर आप सब लोग कोई भी यहाँ पर पेट को स्पॉन कर सकते हो एंड उसके बाद उनको डिलीट भी कर सकते हो। एंड यहाँ पर आप उनको कस्टम एनिमेशन भी दे सकते हो, कस्टम टास्क सीक्वेंस भी दे सकते हो। ये गाइस मेन्यू की खासियत है। एंड ऑल्सो आप सभी लोग गाइज यहाँ पर मिसलेनियस ऑप्शन में जाकर एक ऐसे काम कर सकते हो जो कि आपको नॉर्मल ट्रेनर में शायद ना मिले, जैसे कि मीटियोर शावर मोड। मतलब अगर आप इसको ऑन कर दोगे तो मीटियोर शावर हो जाएगा ऊपर से।
एंड ऑल्सो अगर आप सभी लोग यहाँ पर चाहो तो भाई यहाँ पर आप सभी लोग जा सकते हो जंप अराउंड मोड में, जिसके साथ यहाँ पर आपके आसपास वाली चीजें ऐसे गाइज यहाँ पर भाग जाएंगी। एंड गाइज आप सब लोग मैसेकर मोड भी ऑन कर सकते हो, इसके साथ गाइज सारी जगह भाई ब्लास्ट होने लग जाएंगी। एंड अगर आप सब लोग यहाँ पर रिस्ट्रिक्टेड एरिया एक्सेस को ऑन कर देते हो तो आप रिस्ट्रिक्टेड एरिया में भी एक्सेस कर पाओगे। एंड ऑल्सो आप सब लोग अगर चाहो तो भाई आप सब लोग यहाँ पर एक कट सीन में जाकर भाई यहाँ पर अगर आप यहाँ पर क्लिक कर देते हो तो गाइज यहाँ पर आपको एक कट सीन क्रिएट करने में ऑप्शन देता है, जो कि गाइज आपकी वीडियोस को यहाँ पर चार चांद लगा सकता है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर ये वाला कट सीन ओपन करूं तो एज यू कैन सी भाई यहाँ पर गाइज हम गाइज गाड़ी से भाई बाहर एक बंदे को देख रहे हैं। गाइज ये कट सीन है भाई, तो हाँ ये आपको वीडियो में बहुत हेल्प करेगा। अगला मोड जो कि गाइज बहुत ज्यादा यूज किया जाता है वो है गाइज यहाँ पर ये इनहेंस्ड नेटिव ट्रेनर। इसको गाइज इतना ज्यादा यूज किया जाता है कि भाई मैं आपको क्या बताऊं भाई, इसके भी डाउनलोड्स बहुत ज्यादा हैं भाई, देख सकते हो। एंड यहाँ पर इसमें खास क्या है ये तो भाई अब देखकर ही पता लगेगा, जल्दी से चलते हैं इसके अंदर। तो यहाँ पर चलो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, ये गाइज ये है यहाँ पर ये वाला ट्रेनर। एंड यहाँ पर आपको वही सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। प्लेयर्स में गाइज आप सभी लोगों को यहाँ पर हील प्लेयर मिल जाता है, प्लेयर की अपीयरेंस चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है। एंड गाइज यहाँ पर हेलमेट दे सकते हो आप सभी लोग अपने प्लेयर को, जो कि गाइज यहाँ पर आपका कलर बदलेगा हर टाइम पे। उसके बाद गाइज अगर आप सभी लोग यहाँ पर चाहते हो फॉल डैमेज ना हो, ये गाइज अलग यहाँ पर हमारा एक फीचर है जो मुझे और कहीं शायद नहीं मिला होगा तो पता नहीं, बट गाइज यहाँ पर ये इनविंसिबल हम कर देते हैं, बट यहाँ पर ओनली फॉल डैमेज का मिलता है एंड ओनली फायर प्रूफ का मिलता है। एंड गाइज यहाँ पर एक फीचर जो मुझे बहुत अच्छा लगता है इस ट्रेनर का वो है गाइज यहाँ पर आप सभी लोग यहाँ पर कैश को ऐड और रिमूव कर सकते हो, यहाँ पर आप माइनस भी कर सकते हो कैश को। एंड गाइज वहां पर आपको दूसरे ट्रेनर में भी ये ऑप्शन मिलती है, बट गाइज वहां पर आपको यहाँ पर टाइप सा करना पड़ता है, जो कि गाइज कभी कभी थोड़ा अनोइंग सा हो जाता है, बट यहाँ पर आपको अच्छा मिल रहा है। उसके बाद गाइज यहाँ पर वांटेड फ्यूजिटिव में अगर आप जाओगे तो गाइज यहाँ पर आप सब लोग देख सकते हो, आप इसको इनेबल कर कर भाई यहाँ पर अपने पीछे पुलिस डलवा सकते हो। उसके बाद आप सभी लोगों को अनलिमिटेड एबिलिटी का ऑप्शन मिल जाता है। एंड गाइस लोकेशन में आप सभी लोगों को थ्री डी मार्कर की ऑप्शन मिल जाती है। एंड गाइस यहाँ पर मिशन मार्कर में आप सब लोग जा सकते हो। एंड गाइस सबसे बड़ी बात है आप सब लोग शोफर कर सकते हो मार्कर तक, अगर आप इसमें क्लिक करोगे तो आपका प्लेयर यहाँ पर ड्राइव करेगा वो भी मार्कर तक अपने आप। ये फीचर शायद और कहीं भी है, पता नहीं, शायद मैं भूल गया। उसके बाद गाइस आप सब लोग वेपन में जाओगे तो आपको यहाँ पर नॉर्मल वेपन्स के ऑप्शन मिल जाएंगे। बॉडी गार्ड में आप सब लोग अलग अलग तरीके के ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर आप माइकल को स्पॉन करना चाहते हो तो गाइस आप उसको स्पॉन कर सकते हो, बट यहाँ पर add nearest pet as bodyguard, मतलब आपके नियरेस्ट जो बंदा होगा वो आपका बॉडीगार्ड बन जाएगा। ये गाइस बहुत अच्छा फीचर है। उसके बाद आप उनको डिसमिस भी कर सकते हो। एंड अगर आप सब लोग उनको टॉगल करोगे तो भाई ये यहाँ पर आपको फॉलो करेंगे, नहीं तो भाई ये नहीं करेंगे। यहाँ से आप अपना बॉडीगार्ड सेव कर सकते हो, बॉडीगार्ड का मॉडल चेंज कर सकते हो, उनके वेपन्स चेंज कर सकते हो। व्हीकल्स में आप सभी लोग को ऑप्शन आ रही है भाई यहाँ पर मॉडिफिकेशन की बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा। अगर हम सभी लोग यहाँ पर एंटर करेंगे व्हीकल में तो देखते हैं ऐसी कौन सी ऑप्शन है यहाँ पर। तो आप सब लोग देख सकते हो ऑल परफॉर्मेंस अपडेट्स ऐड हमने की है। तो भाई यहाँ पर हमारी गाड़ी में सभी के सभी परफॉर्मेंस अपडेट्स यहाँ पर एडिड हैं। उसके बाद अगर आप सब लोग यहाँ पर इसके कलर्स को चेंज करना चाहते हो तो आप सब लोग देख सकते हो भाई रैंडम रैंडम भी भाई साहब आप अपग्रेड कर सकते हो अपनी गाड़ी को, जो कि गाइज यहाँ पर आपकी रैंडमली अपडेट होती रहेगी एंड जो आपको बढ़िया लगता है आप उसको यहाँ पर यू चूज़ कर सकते हो। एंड गाइज ये भी फीचर मुझे बहुत अच्छा लगता है। एंड गाइज ये ज़्यादातर सारे ट्रेनर्स में है ही अपग्रेडेशन का ऑप्शन, तो यहाँ पर भाई इसमें भी मुझे बढ़िया लगा। अगला फीचर गाइज जो आपको मिलता है वो है गाइज डोंट वियर हेलमेट, जो गाइज बहुत बढ़िया फीचर है। इसके साथ आपका प्लेयर हेलमेट वियर नहीं करेगा। वर्ल्ड की ऑप्शन आप सब लोगों को मिल जाती हैं। ग्रेविटी लेवल अगर आप सब लोग यहाँ पर इसका चेंज कर दोगे तो भाई साहब आपको कुछ अलग ही लेवल का यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगी। एंड यहाँ पर इतने सारे फीचर हैं इस ट्रेनर में कि मैं आपको क्या बताऊं भाई। यहाँ पर आप सब लोग यहाँ पर वेदर तक की सेटिंग भाई साहब यहाँ से कर सकते हो। एंड गाइस यहाँ पर आप सब लोग देख सकते हो विंड की स्ट्रेंथ भी चेंज कर सकते हो, वाटर को डेडली बना सकते हो। वेदर के यहाँ पर नॉर्मल ऑप्शन जो कि हर ट्रेनर में हमें मिल जाते हैं। अगर हम यहाँ पर आगे जाएं तो गाइज यहाँ पर आप सब लोगों को मिल जाता है भाई यहाँ पर और ऑप्शन जो कि है गाइज यहाँ पर ट्रेन की स्पीड का, ब्लैक आउट का। एंड गाइज ब्लैक आउट का तो वहां पर भी। एंड गाइज शो फुल मैप में आपको पूरा मैप दिखेगा। एंड गाइज यहाँ पर अगर आप चाहते हो मिनी मैप रोटेट करे ना तो भाई आप इसको यहाँ पर ऑन कर सकते हो। मतलब भाई यहाँ पर आपको बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं इस मोड में जो कि शायद आपको दूसरे ट्रेनर्स में ना मिले। तो गाइज ये ट्रेनर भी आपके लिए एक वर्थ ट्राइंग हो सकता है। बाकी अगर हम जाए मिसलेनियस में तो गाइज यहाँ पर भाई साहब आप सभी लोगों को मिल जाते हैं ऑप्शन लाइक भाई ट्रेनर की सेटिंग। उसके बाद आप सभी लोगों को यहाँ पर नीचे नीचे आकर अगर आप यहाँ पर वांटेड का म्यूजिक बंद करना चाहते हो यहाँ से, उसके बाद कट सीन का व्यूअर आपको यहाँ पर फिर से मिल जाता है। मतलब आप सभी लोग यहाँ पर कोई भी कट सीन यहाँ पर चला सकते हो यहाँ से। एंड उनका अगर नेम आप मैनुअली भी सिलेक्ट करना चाहो तो कर लोगे। एंड यहाँ बहुत सारे कट सीन आपके पास आप सभी लोग देख ही सकते हो भाई। कट सीन्स की कोई कमी नहीं है भाई साहब। स्क्रीन में अगर आप फिल्टर लगाना चाहते हो तो गाइस यहाँ से आप अपना फिल्टर भी लगा सकते हो, जहाँ से आपका जो कलर होगा गेम का वो अलग ही भाई खिल कर आएगा। मतलब डिफॉल्ट कलर ऐसा है एंड गाइस एम्बिएंट पुश ऐसा है भाई। यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा मुझे एम्बिएंट पुश अच्छा लगा भाई, बिकॉज यहाँ पर ये कलर भाई साहब आपको दे रहा है भाई यहाँ पर एक अच्छा इफेक्ट है वीडियोस के लिए। अगर आप यहाँ पर थोड़े ग्राफिक्स को अच्छा दिखाना चाहते हो, थोड़ा सा यहाँ पर कार्टून हिस्सा हो जाता है, बट नो वरीज गाइज यहाँ पर अच्छा लगता है। बाकी यहाँ पर गाइज ये जो तीन ट्रेनर्स हैं, ये तीनों ट्रेनर्स गाइज यहाँ पर हाईली रेटेड है। उसके बाद गाइज यहाँ पर व्हीकल स्पॉनर आ जाता है। एंड गाइज यहाँ पर अलग अलग तरीके के यहाँ पर स्पॉनर्स आ जाते हैं। एंड गाइज यहाँ पर पीसी ट्रेनर वी भी एक ट्रेनर है जो कि आप सभी लोगों को मिलता है। इसमें भी आपको वैसी ऑप्शंस मिलती हैं। बाकी गाइज मैं इनको भी ट्राई करना चाहूंगा। आज की वीडियो में हमने तीन टॉप रेटेड ट्रेनर्स को ट्राई करा एंड आपको इसके फीचर्स बता दिए। आप इन तीनों में से कौन सा ट्राई करते हो बताना जरूर। हम अगले तीन ट्रेनर्स में अगली वीडियो में बनने वाले हैं। तो गाइज अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करें। Guys I will see you guys on my next video. Till then goodbye.